नमोनमह संस्कृतक अक्षायाम भवताम भवतिनांच पुनरेकद स्वागतम अहम अस्मी अशोक कुमारह अध्यवयं सेमुषी द्वितिय भागह इती पुस्तकस्य अश्टमस्य पाठस्य अभ्यासकारियं पठेश्यामह अस्य पाठस्य सीर्षक मस्ती विचित्रह शाक्षी प्रियच्छात्रो संस्कृत की इस कक्षा में मैं अशोक कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम सेमुषी द्वितिय भाग इस पुस्तक के आठवे पाठ के अभ्यासकारिय को पढ़ेंगे पाठ का सीर्षक है विचित्र शाक्षी आदव उनहसमार्णम कुर्मह एकह नर्धनह जनह आसीत सह बहु स्रमेण धनम आर्जैत्वा पुत्रस्य एकस्मिन महाविद्याले प्रवेशम कारितवान पुत्रह चात्रवासे एव निवासम कृत्व अध्यनम करोतिस्मा एकदा पुत्रह रुग्णह जातह चिन्तितह पिता पुत्रम मेलितुम प्रस्थानम करोती निर्धनस्य तस्य समिपे बस यानस्य चीटिकाम क्रेतुम अपिधनम नासीत अतह से पादाभ्याम एव चलितुम प्रारब्धवान सायंकालह आभवत परंतु पुत्रश्य चात्रवासे तु बहुत दूर मासीत रात्री काले निर्जन प्रदेशय यात्रा नय योग्या इती चिंत इत्वा सह निवाशाय समिपस्थे ग्रामे एकस्य जनस्य ग्रिहम गच्छती दयालू ग्रिहस्था तस्मई रात्री निवाशाय स्थानम ददाती दूर्भाग्य वशात तस्मिन ग्रिहे एक हा चोरह रात्रौ प्रविशती सह चोरह ग्रिहात एकाम पेटिकाम चोरैत्वा पलाईतः अति थिही चवरास्य पादध्वनिना जाग्रेतः सह चोरास्य प्रिष्टत अधावत तस्य ग्रिहनम्च अकरोत वस्तुतह सह चोरह ग्रामस्य आरक्षी एवासीत सह उच्चैही चोरोयम चोरोयम इति कोलाहलम अकरोत ग्राम्य जनाह तस्य कोलाहलम सुरुत्वा आगत्य अतिथिम एव चोरह इतिमत्वा तस्य निंदाम अकुर्वन सह आरक्षी अतिथिम काराग्रिह एक्षिपत प्रातह सह आरक्षी निर्धनम जनम नित्वा नियायालयम अगच्छत तत्र नियायाधी सह बंकिम चंदर चटरजी महोदयासीत सह उभयोहो पक्षम सुरुत्वा ज्ञातवान यत आरक्षी एव वस्तुतह चोरहा परम यतह तस्य समीपे किमपे प्रमाणम नासीत अतह सह तव अग्रिमे दिने आवयती अग्रिमे दिने तव उनह स्वश्व पक्षम उक्तवन्तव तदानी मेव एकह करमचारी आगत्य न्यायधिसम सूचयती यत इतह क्रोश द्वयम दूरे एकस्य जनस्य केनापी हननम करतमस्ती न्यायधिसह योजनानुसारं अतिथिम आरक्षिनमचा शवम आनेतुम आदिष्टवान तव तत्र गत्वा शवम सकंधेन आनयतह यतह अतिथि क्रिशकाय हासीत अतह शवस्य भारं वोडुम सह नशक्नोती तस्मात कार्णाच सहरोधिती तस्य रोधनम सुरुत्वा आरक्षि तम अतिथिम कथयती रे दुष्ट तद्दिने त्वया अहम चोरितायाह पेटिकायाह ग्रहनाद वारिताह आसम अधुना तस्य दुषकर्मणह फलस्य आस्वादनम कुरू अधुना त्वम चोरिया भी योगे वर्ष त्रैस्य कारावास दंडनम लप्ष्यसे वस्तुतह शव रूपेण एकह जीवितह नरह आसीत न्याय धीशस्य योजनानुसारं सह जनह सवह इती रूपेण तत्रतिष्ठतिस्म द्वयोह अपिवार्तालापं सृत्वा सह शवह तत्र न्याय आले न्याय धीशं सर्वं विवरणं वदती अतह न्याय धीशह तस्य जनस्य यह शवरूपेण आसीत तस्य विवरणं सृत्वा आरक्षिनं कारावासे एस्थापयत अतिथिम्च सैसम्मानं उक्तवान न्याय धीशह युक्ती नीती माध्यमेन न्यायं आकरोत चात्रा अधुना वयम अस्य हिंद्या अर्थम पस्या महा जानी महा बच्चो एक बार एक निर्धन व्यक्ति था वह बहुत परिश्रम करके थोड़ा भूत पैसा इखटा करता था धन अर्चित करता था और उस धन की सहायता से वह अपने बेटे का एक महाविद्याले में प्रवेस दलाने में सफल हो जाता है उसका बेटा वहां चात्रावास में रह करके अपना अध्यन शुरू करता है एक दिन पिता को सूचना मिलती है कि उसका बेटा ऐस्वस्त है उसे सुन करके वह पिता बहुत व्याकुल हो जाता है और चित्नता मगन हो करके वह तुरूंत उससे मिलने के लिए चल देता है अब जैसे वह घर से चलता है तो धनकी उसके पास कमी है बस का टिकट खरीदने के लिए भी उसके पास पैसे नहीं है तो उस स्थिति में वह पैदल ही चलना सुरू कर देता है सुभ्हे से चलते चलते साइंकाल हो जाता है और वह देखता है कि अभी तो बच्चे का जो छात्रवास है वो बहुत दूर है और अंधेर अचाने को है और अंधेरे सुनसान छेत्र में रात के समय यात्रा करना कोई अच्छी बात नहीं है यहाँ विचार करके सहपास में ही स्थित एक किसान के घर में गया एक व्यक्ति के घर में गया और उस व्यक्ति के घर में जाकरके रात्री वास के लिए सरण मांगता है वह दयालू व्यक्ति भी उसको अपने घर में रात्री निवास के लिए अनुमति दे देता है अचानक दुर्भाग्य से गटना गटित होती है जिस घर में वह निर्धन व्यक्ति अतिथी के रूप में रात को रुखता है उसी घर में एक चोर चोरी करने के इरादे से घुश जाता है और वहाँ पर रखे हुए एक पेटिका को एक संदूक को उठा करके भागता है अतिथी चोर के पैरों की आवाज को सुन करके उसकी नीद खुल जाती अतिथी की और वह चोर इस संका के साथ उसके पीछे पीछे दोड़ता है उसको पकड़ लेता है तब ही अचानक से वह चोर ही उल्टा अतिथी को देख करके ही यह चोर है यह चोर है इस तरह से जोर जोर से चिलाना शुरू कर देता है उस चोर की आवाज को सुन करके गाउं की लोग उठ जाते हैं और वहाँ आ करके अतिथी को ही चोर मान लेते हैं और उसकी बहुत निंदा करते हैं इसके बाद में वास्ताओं में वो जो चोर था वह गाउं का ही कोतवाल था तो वह कोतवाल उसी समय उस अतिति को ले जा करके कारवास में डाल देता है सुभे वह आरक्षी उस अतिति को ले करके उस अभियुक्त को ले करके बच्चो जिस पर मुगदमा दर्ज हो जाता है उसको हम अभियुक्त कहते हैं तो उस अभियुक्त को लेकर के वह न्यायाल्य में जाता है न्यायाल्य में न्यायधीश के रूप में बंकिम चंदर चटर जी जो बंग भाशा के प्रशिद्ध सहित्यकार है वह वहां निर्णायक के रूप में न्यायाधीश के रूप में वहां रहते हैं बंकिम चंद्र चटर जी उन दोनों की बातों को सुनते हैं दोनों के बक्ष को जानते हैं उन्हें तुरंत ही समझ में आ जाता है कि यह आरक्षी ही चोर है और यह अतिथी तो निर्दोश है परन्त क्योंकि बच्चों उसके पास कोई प्रमाण नहीं था इसलिए वह उस समय देने में ऐसमर्थ था उन्होंने उन दोनों को अगले दिन आने के लिए कहा अगले दिन जब वह दोनों आकर के अपना अपना विशय रख रहे होते हैं तब ही एक करमचारी आकर के न्याइधिस को बताता है कि यहां से दो कोश्क की दूरी पर जो राजमार्ग है उसके प उसका किया जाए न्याइधिस उसके बात को सुन करके उस अतितिए और आरकशि को आदेश देता है जाइए उस शव को ले करके न्यायाले में आई रहे हमें वास्ताव में यह कि एक योजना थी उस योजना के अनुसार उन्होंने एक जीवित व्यक्ति को शव के रूप में वहां पर लिटा दिया था अब दोनों अतिथी और वह आरक्षी उस मृत शरीर के पास में पहुचते हैं जो एक लकड़ी के तखत पर सफेद चदर से ढखा हुआ है कपड़े में ढखा हुआ है वह उनको कंधे पर रख करके दोनों लाते हैं क्योंकि अतिथी कमजोर था शरीर से दुरबल था और आरक्षी हटा-कठा था तो आरक्षी को तो कोई समस्या नहीं थे उस भार से परंतु अतिथी के लिए उस सव का भार ढोना बहुत ही कठिन हो रहा था और वह भार की वेदना से कष्ट के कारण उसने रोना सुरू कर दिया उसको रोता हुआ देख करके खुस हो करके वह आरक्षी कहता है रे दुष्ट तूने उस दिन उस चोरी हुई पेटी को ले जाने से मुझे रोक दिया था अब अपने उस दुस कर्म का फल भुगतो इस चोरी के केस में कम से कम तीन वर्ष की तुम्हें सजा होगी जेल के सजा कारावास में तुम्हें जाना पड़ेगा किसी तरह से शव को ले करके वो नियायाले में आ जाते हैं नियायाधिस दोबारा से दोनों को अपना अपना पक्ष रखने के लिए कहता है जब वह आरक्षी अपना पक्ष रख रहा होता है तभी एक विचित्र घटना घटती है और शव के रूप में जो व्यक्ति लेटा हुआ था वह उठ करके नियायधिस को प्रणाम करके कहता है कि महोदे मैं आपको वो बाते बताता हूं जो इन्हों ने दोनों ने रास्ते में आपस में की है फिर वह बताता है कि यहां आरक्षी इसको कह रहा था क्योंकि तुमने चोरी हुई पेटी ले जाने से मुझे रोक दिया था तो उसका परेणाम अब भुगत कम से कम तुमें तीन साल की जेल होगी नियायधिस उस व्यक्ति की बात को सुन करके उसके पास प्रमान आचुका था कि यहां आरक्षी ही जूटा है चोर है इसलिए वह आरक्षी को कारागार की सजादे देता है और उस अतिती को सम्मान के साथ में छोड़ देता है चात्राह अधुना वयम पाठे आगता नाम केशांचन पदा नाम अर्थम जानिमह भूरी परियाप्तम अर्थात अत्यधिक उपार जितवान अर्जितवान कमाया निवसन वासम कुर्वन रहते हुए बच्चों यहां निवसर्ग वसधातों में शत्री प्रत्य है तो शत्री प्रत्य करते हुए अर्थ में होता तो वास करते हुए रहते हुए प्रैस्त्रिते विस्त्रिते अर्थात फैले हुए विजने प्रदेशे एकांत प्रदेशे अथवा निर्जनक्षेत्रे सुन्सान छेत्र में एकांत स्थान पर शुभा वहा कल्यान प्रदा अर्थात कल्यान कारी ग्रही ग्रिहस्वामी अथवा ग्रिहस्थ दैव गतिही भाग्य स्थितिही भाग्य की लीला पलाई तह वेगेन निर्गतह हिंदी अर्थ देखे तो भाग गया या चला गया प्रबुद्धह जाग्रितह जाग गया त्वरितम शिग्रम जल्दिही प्रस्थितह गतह चला गया अर्थ कार्षेन धनस्य अभावेन धनाभाव के कारण पदाति रेव पदाति ही धन एव पादाभ्याम एव पैदल ही पुन्सह पुरुशस्य मनुष्य का निहिताम स्थापिताम रखी हुई अन्वधावत अनू धन एधावत पीछे पीछे दोड़ा क्रोशितुम चितकर्तुम जोर जोर से चिल्लाना तार स्वरेण उच्च स्वरेण उची अवाज में ऐ भर्थ्ष्यन भर्थ्ष्नाम अकुर्वन भला बुरा कहा प्रेखाप्य स्थाप्य स्थापित करके चोर्या भी ओगे चोरियस्य अभियोगे अर्थात चोरी के आरोप में नीतवान अनयत ले गया अवगत्य ज्ञात्वा जान करके दोश भाजनम दोशस्य पात्रम अर्थात दोशी आरक्ष निम सैनिकम रक्ष पुरुषम कोतवालको आदिष्टवान आज्याम दत्तवान आदेश दिया स्थापित वन्तव स्थापनाम क्रित वन्तव अर्थात स्थापन की यापना पक्ष रखा तत्रत्यहा तत्रभावा वहां का न्यवेदयत प्रार्थयत प्रार्थना की क्रोश द्वयांतर आले द्वयो हो क्रोशयो हो मध्धे दो कोस के बीच में अर्थत 5-6 किलोमेटर दूर बच्चों प्राचीन समय में दूरी को नापने के लिए कोस सब्द का प्रियोग किया जाता था आज कल भी यदि अपने दादा नाना या किसी वयोवृद्ध व्यक्ति से आप पूछेंगे तो वो दूरी को अभी कोस में ही बताने का प्रियात्न करेंगे आदिश्यताम आज्याम दियताम आदेश दीजिए उपेत्य समीपम गत्वा पास जाकर काश्ठ पटले काश्ठस्य पटले लकडिके तक्ते पर निहितं स्थापितं रखा गया पटाच्छादितं पटेन आच्छादितं अर्थात वस्त्रेन आवरितं कपडे से धका हुआ वहन्तव धार्यन्तव धोते हुए क्रिशकायह दुर्बल शरीरं अस्तियस्य सह अर्थात कमजोर शरीर वाला भार वेदनया भारस्य वेदनया भारस्य पीडया वेदन अर्थात पीडा भार की पीडा से क्रंदनम रोधनम रोना निशम्य स्रुत्व आकर्णय सुन करके मुधितह प्रसन्नह चत्वरे चतुष्पते प्रांगणे वा चबूत्रेपे या प्रांगण मे प्रावारकं आच्छादन वस्त्रम उपर ओढ़ हुआ वस्त्र अपसारिय दूरम कृत्वा दूर करके अभिवाद्य अभिवादन करके प्रणाम करके एध्वनी मारगे रास्ते में यदुक्तम यत धन उक्तम यत कथितम जो कहा गया है वारितह निवारितह रोका गया मुक्तवान एत्यजत छोड़ दिया समा लंब्य आश्रयम ग्रिहीत्वा आश्रय ले करके लिलयाईव लिलया एव सुगमतया सरलतया अर्थत खेल खेल में आदिश्य आदेशं कृत्वा आदेश दे करके छात्राह अधुना अस्य पाठस्य अभ्यासकारियम पश्यामह प्रत्मह प्रस्नह अस्ती एक पदेन उत्तरम लिखता वयम जानिमह यत एक पदेन इत्यसे अर्था अस्ती एक एन एव पदेन अर्थात एक पद का उत्तर बच्चो एक शब्द में ही उत्तर देना होता है कही बार परिस्तिती ऐसी हो जाती है कि एक पद में उत्तर देना संभव नहीं होता तो उस परिस्तिती में आधिकाधिक दो शब्दों का प्रियोग कीजिए परंतु इस प्रस्न का उत्तर पूरे वाक्य में मत लिखिए अधुना प्रस्नान पश्यामह कीद्रिशे प्रदेशे पदयात्रा न सुखावह विजने अतिथिही केन प्रबुद्धह पादध्वनिना क्रिशकायह कह आसित अभियुकतह अतिथिही वस्तु तह अतिथि अभियुकतह निर्धन जनह सहस समानह जनह वासित एक व्यक्ति एक ही था उसी कोई अभियुकत कह रहे हैं हम उसी कोई अतिथि कह रहे हैं उसी कोई निर्धन व्यक्ति कह रहे हैं तो तिनों ही उत्तर हो सकते हैं न्याय धीसह कस्मय कारागार दंडं आदिष्टवान, आरक्षिने कम निकषा मृत सरीरं आसीत, राज मारगं अधुना द्वितियं प्रस्नं पस्यामहा, छात्रह अस्य प्रस्नस्य उत्तरं पूर्ण वाक्येन लेखनियं भवती, पूर्ण वाक्येन अर्थात पूर्ण वाक्येन, केवलम एकेन वाक्येन उत्तरम्ना, यदी कदाचित वाक्यानी 22-23 हतव चत्वरी वाक्यानी प्रिभवन्ती तरी थाने सर्वाणी लेखनियानी, कब्हागह, निर्धनह जनह कथम वित्तम उपार्जित्वान निर्धनह जनह भूरी परिस्रम्य वित्तम उपार्जित्वान जनह किमर्थम पदाति ही गच्चती अर्थकार्षेन पीडितह जनह पदाति ही गच्चती प्रैस्रिते निशांधकारे सह किम एचिंतेयत? प्रैस्रिते निशांधकारे सह विजने प्रदेशे पदयात्रा नैशुभावह इती एचिंतेयत. वस्तुतह चाूरह कह आसित? वस्तुतह चौरह आरक्षी एव आसीत जनस्य क्रंदनम निशम्य आरक्षी किम उक्तवान जनस्य क्रंदनम निशम्य आरक्षी उक्तवान रे दुष्ट तस्मिन दिने त्वया अहम चोरितायाह मंजुशायाह ग्रहनाद वारिताह इदानिम निजकृत्यस्य फलं भुक्ष्व अस्मिन चोरिया भियोगे त्वं वर्ष त्रयस्य कारावास दंडं लप्षयसे इती मती वैभव शालिनह दुष्कराणी कारियानी कथम साधयन्ती मती वैभव शालिनह दुष्कराणी कारियानी नीतिम युक्तिम समाव लंब्य लीलयाय वसाधयन्ती चात्राह अधुनात्रितियम प्रस्नम पठामह अस्मिन प्रस्ने रेखांकितं पदं अधिकृत्य अस्माभी प्रस्न निर्माणं करणियम भवति बच्चो इस तीसरे प्रस्न में जिश शब्द को रेखांकित किया जाता है उस शब्द के आधार पर प्रस्नों की रचना की जाती है प्रतमं पस्यामहा पुत्रं द्रष्टुम् सह प्रस्थितहा कम् द्रष्टुम् सह प्रस्थितहा करूणा परो ग्रिही तस्मय आश्रयम प्रायच्चत करुणा परोग्रिही कस्मय आश्रेम प्रायच्छत चोरस्य पादध्वनिना अतिथी प्रबुद्धह न्याय धीशह बंकिम चंद्रह आसीत न्याय धीशह कह आसीत सह भारवेदनया क्रंदतिस्मा सह किमर्थम क्रंदतिस्मा अथवा कया क्रंदतिस्मा उभव शवं चत्वरे स्थापित वन्तव उभव शवं कुत्र स्थापित वन्तव चात्रह प्रस्न निर्माणम कुरूता इति प्रस्ने यदी वयम रेखांकित पदस्च्य स्थाने समीचीनम उत्तरम लिखित्वा वाक्यम पूर्णम कुरुमह अंतेचे प्रसन वाचक चिन् अग्रिमह प्रस्नाहा यथा निर्देशम उत्तरता बच्चों इसमें जैसा निर्देश दिया जाता है उसके अनुसारा हमें उत्तर देना होता है का आदेशम प्राप्य उभव ऐचलताम अत्र किम कर्त्री पदम उभव बच्चों पद शब्द तब कहलाता है जब कोई शब्द वाक्य में प्रियुक्त हो तो कर्त्री पदम यानिके कर्ता क्रिया पदम अर्थात क्रिया इसमें हमें किसी तरह का मन में संदह नहीं रखना ख एतेन आरक्षिना एद्वनी यदुक्तम तत वर्णयामी अत्र मारगे इत्यर्थे किम पदम प्रियुक्तम् एद्वनी करुणा परोग्रही तस्मै आस्रयम प्रायत्चत अत्र तस्मै इती सर्वनाम पदं कस्मै प्रियुक्तं अती थये ततो असव तव अग्रिमे दिने उपस्थातुम आधिश्टवान अस्मिन वक्य किम क्रिया पदं आधिश्टवान वस्तु तह चात्र अत्र किंचिद विवरणम कर्णिय मस्ति अत्र आधिश्टवान क्रियायाह अर्थे विशेशन मस्ति क्रियापदम नास्ति दुस कराण्यापी कर्माणी मति वैभव शालिनह अत्र विशेश्य पदम किम कर्माणी अधुना संधिम संधिम विच्चेदंच कुर्महा पदाति रेवा पदाति ही धन एवा निशांधकारे अभ्यागतम भोजन धन अंते चाउरोयम ग्रिह धन अभ्यंतरे लेलययव यदुक्तम यत धन उक्तम प्रबुद्धह धन अतिथी प्रबुद्धो तीथी अधुना अग्रिमम प्रस्नम पठामहा अधो लिखितानी पदानी भिन भिन प्रत्यानतानी संती तानी प्रिथक प्रिथक कृत्वा निर्दिष्टानाम प्रत्यानाम अधा लिखता बच्चो यहां कुछ शब्द दिये हुए हैं जिनमें अलग अलग प्रत्या दिये हुए हैं उनको हमें छाट करके अलग बताना है तो हम देखते हैं कि कौन से प्रत्या कहां पर है लिप प्रत्याया परिस्त्रम्या विहाया आदाया समागत्या अत्र सर्वेशु शब्देशु लिप प्रत्याय अस्ति यदि वयम सावधानतया पस्यामह तरही सर्वेशाम अन्ते य इति अस्ति कारणं लिप प्रत्य यह अवशिष्टह भवति पुनहा इतोपी एकम एतस्य प्रिष्टतह कारणं अस्ति अत्र सर्वत्र आपी उपसर्गह अस्ती यत्र उपसर्गह भवती धातुतह पूर्वं तदा ल्यप प्रत्य से प्रियोगह भवती यत्र उपसर्गह न भवती तत्र त्वा प्रत्य आगत्छती परिश्रम्य、 विहाय, आदाय, समागत्य एते लियप प्रत्ययुकताह शब्दह संती प्रस्थितह, प्रविष्टह, नियुकतह, मुधितह अत्र सर्वेशु शब्देशुकता प्रत्यय हास्ती उपारजितवान, प्रिष्टवान, नीतवान, आदिष्टवान अत्रक्तवतु प्रत्ययह अस्ती दापईतुम, द्रष्टुम, क्रोशितुम, निर्नेतुम अत्र तुमुन प्रत्ययह अस्ती अधुना वयम वाक्याने याने दत्ताने ताने बहुवचने परिवर्तयामा ते बसियानम बसियानानी विहाय पदातयाह एव गंतुम निश्चयम कृतवनतः चोराह ग्रामे नियुकताह राजपुरुशाह आसन अथवा चोराह ग्रामेशु नियुकताह राजपुरुशाह आसन केचन चोराह ग्रिहाभ्यंतरं प्रविष्टाह अन्यद्युहु ते न्यायालय स्वस्व पक्षम स्थापितवनतः अधुना खोष्ठकेशु दत्येशु पदेशु वयम् विभक्तिम् प्रियुज्य रिक्तस्तानानी पूरयामहू ग्रिह शब्द पंचमी ग्रिहात अतिथ शब्द चतुर्थी अतिथए। न्याया धिकारिन शब्दे द्वितिया न्याया धिकारिणं इदम शब्दे सब्दमी अस्मिन पादध्वनी शब्दे तृतिया पादध्वनिना चात्रह अधुना अस्य पाथस्य अभ्यासकारियं समाप्तं एताद्रिशं एव नूतनं ज्यान वर्धकं पाथं स्वीकृत् मिश्यामी भवे तावत सुखम मंगलम धन्यवाद हाद